हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि MS Excel में bill book कैसे डिजाइन करते हैं। यदि आप लोग MS Excel बिल्कुल शुरू से सीख रहे हो या फिर MS Excel में bill book डिजाइन करना सीखना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए, क्योंकि इस वीडियो में हमने बिल्कुल बेसिक से सिखाया है कि MS Excel में bill book कैसे डिजाइन करते हैं। तो चलिए हम जानते हैं कि MS Excel में bill book कैसे डिजाइन करते हैं। यदि आप लोग हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारे वीडियो की हर नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए bill book डिजाइन करने के लिए हम एक्सेल को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर हमने MS Excel को ओपन कर लिया है। सबसे पहले bill book डिजाइन करने के लिए हमको ए से ई नंबर कॉलम तक सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है मर्ज एंड सेंटर का। हम मर्ज एंड सेंटर के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। हमारे टोटल जो कॉलम थे ये मर्ज हो जाएंगे। फिर हम नीचे आएंगे, यहाँ पे इसका जो साइज है थोड़ा इंक्रीज कर लेते हैं। यहाँ पे इसका साइज हमने इंक्रीज कर लिया और इसमें सबसे पहले हमको टाइप करना है bill book. तो यहाँ पे हम bill book टाइप कर लेते हैं। bill book हमने यहाँ पे टाइप कर लिया है। अब हमको टाइप करना है जो हमारी शॉप हो। अगर हम शॉप के नाम से बिल बना रहे हैं तो शॉप का नाम टाइप करना है, या फिर हम किसी कंपनी के नाम से बिल बना रहे हैं तो हमको यहाँ पे कंपनी का नाम टाइप करना है। तो चलिए टाइप कर लेते हैं। तो यहाँ पे अल्ट के साथ इंटर बटन प्रेस करेंगे और इसमें हमको टाइप कर लेना है अपनी शॉप का नेम। तो मान लिया हमारी जो शॉप है उसका नेम है UPCISS computer shop. तो यहाँ पे हम टाइप कर लेते हैं। जो हम टाइप करेंगे शॉप का नेम उसको हमें कैपिटल लेटर में रखना है। तो चलिए यहाँ पे हम कैपिटल लेटर में टाइप कर लेते हैं UPCISS computer shop. यहाँ पे हमने टाइप कर लिया UPCISS computer shop. अब हमको अल्ट के साथ इंटर बटन प्रेस कर देना है और यहाँ पे हमको टाइप कर लेना है मोबाइल नंबर। जो भी हमारी शॉप के नाम से मोबाइल नंबर है तो यहाँ पे हम टाइप कर लेते हैं मोबाइल नंबर। मोबाइल नंबर लिखा। अब यहाँ पे जो भी मोबाइल नंबर है उसको हमें यहाँ पे टाइप कर लेना है। कामा लगाएंगे, दूसरा मोबाइल नंबर है, दूसरा मोबाइल नंबर यहाँ पे हम टाइप कर लिया, मोबाइल नंबर टाइप कर लिया। अब हम यहाँ पे अल्ट के साथ इंटर बटन प्रेस करेंगे और यहाँ पे हम एड्रेस टाइप कर देंगे, जो भी हमारा दुकान का एड्रेस है। तो चलिए एड्रेस हम यहाँ पे टाइप कर लेते हैं। यहाँ पे हमने एड्रेस टाइप कर लिया है। फिर हम बाहर क्लिक कर देंगे, पूरा हमारा यहाँ पे इतना रेडी हो गया। इतना करने के बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे, इसको हम सेंटर में कर लेंगे, पूरा हमारा बिल सेंटर में आ जाएगा। फिर इतना करेंगे और यहाँ पे जो पिन कोड लिखा है साइड में, पिन कोड पर क्लिक करके अल्ट के साथ इंटर कर लेंगे। इसको हमें नीचे रखना है और यहाँ पे टाइप कर देंगे पिन नंबर।
तो इस तरीके से हम अपना बिल यहाँ पे रेडी कर लेंगे। फिर जो दुकान का नाम है इसको यहाँ से करेंगे सेलेक्ट, इसका साइज यहाँ से इंक्रीज कर लेंगे और इसको यहाँ से कर लेंगे बोल्ड। हमारा जो दुकान का नेम है थोड़ा हाईलाइट हो जाएगा। फिर यहाँ पे जो मोबाइल नंबर लिखा हुआ है इसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे और इसका साइज थोड़ा इंक्रीज करना है तो यहाँ पे साइज इंक्रीज कर लेंगे इतना। bill book है, bill book को सेलेक्ट करेंगे, इसको बोल्ड करेंगे और इसका साइज यहाँ से इंक्रीज कर लेंगे। इतना काम करने के बाद हमको यहाँ पे बॉर्डर में आना है और आउटसाइड बॉर्डर दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक कर लेंगे, हमारा आउटसाइड बॉर्डर अप्लाई हो जाएगा। फिर जो नीचे वाली एक रो है, इस रो को हमको सेलेक्ट करना है और यहाँ पे बॉर्डर में आना है और इस पर हमको ऑल बॉर्डर अप्लाई कर देना है। इस पर ऑल बॉर्डर अप्लाई हो जाएगा। दोनों को सेलेक्ट करना है, जो दो सेल हैं दोनों सेलों को सेलेक्ट करके यहाँ पे मर्ज एंड सेंटर का ऑप्शन है, क्लिक कर देंगे, दोनों सेल हमारी मर्ज हो जाएंगी। और इसमें हमको टाइप कर लेना है इनवॉइस नंबर। यहाँ पे हम इनवॉइस नंबर जो है टाइप कर लेते हैं। इनवॉइस नंबर टाइप कर लिया। सबसे लास्ट की जो दो सेल हैं इन दो सेलों को सेलेक्ट करना है, मर्ज एंड सेंटर पे क्लिक कर देना है और इसमें हमको टाइप कर लेना है डेट। यहाँ पे हम डेट टाइप कर लेते हैं। डेट हमने टाइप कर ली और दोनों को सेलेक्ट करके यहाँ से बोल्ड कर देना है। बोल्ड कर दिया। फिर आएंगे नीचे, नीचे वाली जो रो है इसको पूरा सेलेक्ट करेंगे, मर्ज एंड सेंटर पे क्लिक कर देंगे, नीचे की रो हमारी पूरी मर्ज हो जाएगी। इसमें हमको टाइप कर लेना है नेम। यहाँ पे नेम टाइप किया और इसका जो साइज है थोड़ा इंक्रीज कर लेते हैं। यहाँ से हम बाहर क्लिक करेंगे और इसका साइज थोड़ा यहाँ से इंक्रीज कर लेंगे। नेम पे क्लिक करेंगे, इसको रखेंगे हम लेफ्ट साइड में और रखेंगे टॉप में। यहाँ से नेम को टॉप में और लेफ्ट साइड में रख लिया और इसके आगे हम डॉटेड लाइन टाइप कर देंगे या फिर आप कोई भी नाम टाइप कर सकते हैं। फिर अल्ट के साथ इंटर करेंगे और एक और डॉटेड लाइन हमको यहाँ पे ड्रा कर लेनी है, तो डॉटेड लाइन ड्रा कर लिया। इतना करने के बाद इसको सेलेक्ट कर लेना है, बॉर्डर में आना है और यहाँ पे आउटसाइड बॉर्डर है, क्लिक कर देंगे, इस पे आउटसाइड बॉर्डर लग जाएगा। हमने यहाँ पर अभी इतना bill book कंप्लीट कर लिया है। अगर हम इसका प्रिंट देखना चाहते हैं कि प्रिंट किस तरीके से दिखाई देगा तो हम यहाँ पे कीबोर्ड से कंट्रोल बटन के साथ ही एफ टू बटन प्रेस करेंगे। हमारा जो bill book है, bill book का कुछ अभी इतना प्रिंट दिखाई दे रहा है, क्योंकि अभी बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है, क्योंकि जो हमारा बिल है, बिल बिल्कुल पेज के लेफ्ट साइड में है और राइट साइड में बहुत अधिक जगह छूटी हुई है। तो इसके लिए हम आएंगे पेज सेटअप में, पेज सेटअप पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन दिया है एडजस्ट का। एडजस्ट में आके यहाँ पे हमको जो साइज है, साइज टाइप कर देना है 180 और यहाँ पे ओके कर देना है। तो जो हमारा bill book है, bill book इतना रेडी हो गया। अभी पेज के राइट साइड में जो मार्जिन है, मार्जिन अधिक दिखाई दे रही है, इसको हमें कम करना है तो पेज सेटअप में आना है और यहाँ पे मार्जिन का ऑप्शन दिया है, मार्जिन के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है हॉरिजॉन्टली को, क्योंकि जो हमारा bill book है, bill book को बिल्कुल सेंटर में रखना है तो हॉरिजॉन्टली पे टिक लगाएंगे और यहाँ से ओके कर देंगे। हमारा जो bill book है, bill book बिल्कुल सेंटर में आ जाएगा। तो जो हम यहाँ पे bill book बना रहे हैं, हमारा bill book कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। फिर इतना हमने यहाँ पे बना लिया। फिर यहाँ पे हमको टाइप कर देना है सीरियल नंबर। यहाँ पे हम सीरियल नंबर टाइप करेंगे और इसमें टाइप कर लेंगे item name. Item name type किया। यहाँ पे हमको टाइप कर लेना है क्वांटिटी, क्वांटिटी टाइप कर लेंगे और यहाँ पे हमको टाइप कर लेना है रेट, रेट टाइप करेंगे और यहाँ पे अमाउंट, अमाउंट टाइप कर लिया। फिर सीरियल नंबर जो है इसको यहाँ से पूरा सेलेक्ट कर लेंगे इस रो को और बॉर्डर में आके इस पे हमको ऑल बॉर्डर अप्लाई कर देना है। ऑल बॉर्डर अप्लाई कर देंगे। सीरियल वाला कॉलम है इसको थोड़ा छोटा करेंगे। आइटम नेम का जो कॉलम है इसको थोड़ा इंक्रीज करके इस तरीके से रखना है और जो क्वांटिटी है क्वांटिटी को भी थोड़ा हल्का इंक्रीज करके हम इस तरीके से ही रख लेंगे। इनको है सेलेक्ट कर लेंगे और हम इनको रख लेंगे बिल्कुल सेंटर में, तो सभी नेम हमारे सेंटर में आ जाएंगे कुछ इस तरीके से। हमने अभी यहाँ पे इसको इतना बना लिया, सेलेक्ट करेंगे और इसको हमें यहाँ से बोल्ड कर देना है तो हमारे serial name, item name, quantity bold हो जाएंगे। फिर यहाँ पे हमको सीरियल नंबर टाइप कर लेना है। यहाँ पे एक और दो टाइप करेंगे, दोनों को सेलेक्ट करके और यहाँ से हम पकड़ के ड्रैग कर लेंगे। जितने हम चाहें उतने यहाँ पे आइटम नेम ड्रा कर सकते हैं। मान लिया हमने यहाँ पे एक से लेके दस तक आइटम बनाना है तो यहाँ पे सीरियल नंबर एक से लेके दस तक टाइप करेंगे और इसको यहाँ पे सेंटर में कर देंगे। फिर यहाँ को इसको सेलेक्ट कर लेंगे, बॉर्डर में आएंगे, आउटसाइड बॉर्डर पे टिक लगा देंगे, तो इसके आउटसाइड में बॉर्डर लग जाएगा। फिर यहाँ पे नेम दिया है, जो भी हमारे आइटम है उनका हमें यहाँ पे नेम टाइप करना है। तो चलिए हम यहाँ पे इनका नेम टाइप कर लेते हैं एक एक करके। यहाँ पे हमने सारे आइटम नेम टाइप कर लिए हैं और इनको सेलेक्ट कर लेना है, इनको यहाँ से सेंटर में रखना है और आउटसाइड बॉर्डर हमको इसमें भी लगा लेना है। फिर यहाँ पे क्वांटिटी है, जो भी आइटम है इनकी कितनी कितनी क्वांटिटी है हम क्वांटिटी टाइप कर लेंगे। जैसे कीबोर्ड है, कीबोर्ड की आठ क्वांटिटी है, माउस की नौ है, फिर यहाँ पे रैम की फाइव है, प्रिंटर की दस है, स्पीकर की यहाँ पे ग्यारह है। तो इस तरीके से जो भी क्वांटिटी हो सारी क्वांटिटी हमको यहाँ पे टाइप कर लेनी है। मान लिया हमने यहाँ पे टोटल क्वांटिटी जो है उनको टाइप कर लिया, क्वांटिटी को सेलेक्ट करना है, सेंटर में रख लेना है और यहाँ पे आउटसाइड बॉर्डर इस पर भी अप्लाई कर देना है। रेट जो भी इनकी रेट हो, रेट यहाँ पे हम टाइप कर लेते हैं। चलिए कीबोर्ड की रेट जो छः सौ पचास रुपये टाइप किया, माउस की रेट है पाँच सौ रुपये, पाँच सौ टाइप किया, रैम की है बाईस सौ रुपये, तो यहाँ पे बाईस सौ टाइप कर लेंगे। प्रिंटर की है चार हज़ार रुपये, यहाँ पे प्रिंटर की भी टाइप कर लेंगे। इसी तरीके से अलग अलग आइटम की अलग अलग रेट हम टाइप कर लेते हैं। यहाँ पे हमने सारी रेट टाइप कर ली है, इसको सेलेक्ट कर लेना है और सेंटर में रखना है और आउटसाइड बॉर्डर इसमें भी लगा लेना है। यहाँ पे हमने रेट टाइप कर लिया है और इसको हमें अब टोटल निकालना है कि क्वांटिटी और रेट कितना हुआ, जो अमाउंट है अमाउंट निकालना है। तो यहाँ पे इक्वल लगाएंगे, क्वांटिटी का एड्रेस दे देंगे, मल्टीप्लाई का एड्रेस लगा के रेट का एड्रेस दे देना है और यहाँ पे हम इंटर कर देंगे। यहाँ पे टोटल जो अमाउंट है, कीबोर्ड का अमाउंट यहाँ पे बावन सौ रुपये निकल के आया। फिर इस पे हम क्लिक करेंगे और इसको हम यहाँ से ड्रैग कर लेंगे, टोटल यहाँ पे अमाउंट निकल के आ जाएगा। इसको सेंटर में रख लेना है और आउटसाइड बॉर्डर इसमें भी हमको यहाँ पे लगा लेनी है। इतना हमने टाइप कर लिया। अब चलिए देखते हैं कि जो हमारा बिल है, बिल किस तरीके से दिखाई दे रहा है। तो हमें प्रिंट प्रीव्यू देखने के लिए कंट्रोल एफ टू करेंगे, हमारा bill book जो है कुछ इस तरीके का अभी दिखाई दे रहा है। फिर हम स्कैप कर देंगे, हमारा उसी तरीके से आ जाएगा। यहाँ पे हमने इतना बना लिया। फिर जो उसके नीचे रो है, इस रो को सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे बॉर्डर में आना है और यहाँ पे ऑल बॉर्डर पे टिक कर देना है। फिर हम इतनी रो यहाँ पे कर लेंगे सेलेक्ट, जो हमारी सेल हैं इन सेलों को सेलेक्ट कर लिया, मर्ज एंड सेंटर कर देंगे। यहाँ पे हमको टाइप कर देना है टोटल, यहाँ पे हम टोटल टाइप कर लेंगे और यहाँ पे जो ए है यानी कि अमाउंट, अमाउंट में जितना भी अमाउंट है इन सभी का टोटल निकालना है। तो यहाँ पे इक्वल लगाएंगे, फार्मूले का नाम है सम, सम फार्मूला लगाया, ब्रैकेट को ओपन कर लेंगे। यहाँ पे जितने भी नंबर हैं सभी नंबर का एड्रेस दे देना इस तरीके से, ब्रैकेट को बंद करके और इंटर कर देंगे, टोटल यहाँ पे अमाउंट निकल के आ जाएगा। दोनों को सेलेक्ट कर लेंगे, बोल्ड करेंगे और इसका साइज यहाँ से हम थोड़ा बड़ा कर देंगे। इसका साइज हमने थोड़ा यहाँ पे बढ़ा दिया। फिर जो नीचे वाली रो है, नीचे वाली रो को सेलेक्ट कर लेना है, इसको यहाँ पे मर्ज एंड सेंटर कर देना है। फिर इसमें हमको टाइप कर लेना है for U P C I S S computer shop. तो चलिए यहाँ पे हम टाइप कर लेते हैं।
यहाँ पे हमने टाइप कर लिया for U P C I S S computer shop. इसको हमें लेफ्ट साइड में रखना है, लेफ्ट साइड में यहाँ से रख लेंगे, बोल्ड कर लेंगे, थोड़ा इसका साइज इंक्रीज कर लेंगे। फिर नीचे वाली जो रो है, नीचे वाली रो को सेलेक्ट कर लेना है और इसको यहाँ पे मर्ज कर देना है। फिर इस वाली रो में हमको टाइप कर लेना है साइन, तो यहाँ पे हम टाइप कर लेते हैं साइन। साइन टाइप किया और बाहर क्लिक करेंगे, जो साइन है साइन को हम राइट साइड में रखना है तो राइट साइड में रखेंगे और यहाँ पे हम डॉटेड लाइन कुछ इस तरीके से ड्रैग कर लेंगे। डॉटेड लाइन आ जाएंगी, इस पर क्लिक करेंगे, बोल्ड कर देंगे, थोड़ा इसका साइज यहाँ से हम इंक्रीज कर लेते हैं और जो फ्रॉम यूपीसीआई कंप्यूटर शॉप लिखा है इसका भी साइज यहाँ से हम थोड़ा इंक्रीज कर लेंगे। तो जो हमारा bill book है, bill book रेडी हो गया है और दोनों को सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे आके ऑल बॉर्डर पे टिक लगा देना है। जो bill book है हमारा पूरा bill book कंप्लीट हो गया है। चलिए अब इसकी हम प्रिंट देखते हैं कि ये कैसा दिखाई देगा। तो यहाँ पे जो bill book है, bill book का पूरा प्रिंट दिखाई दे रहा है। तो आप लोग समझ गए होंगे कि MS Excel में अगर हमें कोई भी bill book डिजाइन करना है तो किस तरीके से bill book डिजाइन करते हैं। हम इस चैनल पर लगभग तीन चार तरीकों से बताएंगे कि bill book कैसे डिजाइन करते हैं। हम आप लोगों को इस चैनल के माध्यम से बताएंगे कि MS Excel में bill book हम किस तरीके से और कितने प्रकार से डिजाइन कर सकते हैं। इसीलिए यदि आप लोग हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारे वीडियो की हर नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे। तो वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।